अब मैं आपको इस riding बैकपैक का कमाल दिखाता हूँ। सिंपली क्या है कि ऐप में एक क्लिक करते ही आप इसका जो स्क्रीन है उसको चेंज कर सकते हो। ये देखो कितना ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहा, और ये तो सिर्फ एग्जांपल है, इस तरह के कई सारे चेंजेस आप स्क्रीन में कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख लो, ये यूएसबी केबल दिया गया है, इसी से तो ये ऑन होगा। कंपनी क्लेम करती है कि इसके अंदर में एक हेलमेट भी फिट हो जाता है। क्या सच में ये फिट होगा? Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको इस एलईडी नाइट बैकपैक के बारे में बताने वाला हूं। अच्छी बात क्या है कि ये जो बैकपैक है ये स्पेशली राइडर्स के लिए है, जो कि riding करते समय आप इसे यूज़ कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे फीचर्स को भी दिया गया है, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसका हाईलाइट, ये जो हमारा एलईडी स्क्रीन है, तो इसमें आप डिफरेंट डिफरेंट कलर के डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन के जो है वो चेंजेस कर सकते हो सिर्फ एक क्लिक में। अच्छी बात क्या है कि इस एलईडी बैकपैक में यहाँ पे DIY का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसके बाद क्या है कि आप कस्टम खुद का ही चाहो तो टेक्स्ट लगा लो, जो मर्जी आपको अपना नाम लिखना है, किसी और चीज को लिखना है, तो वो यहाँ पे आप टेक्स्ट लिख सकते हो और यहाँ पे जो टेक्स्ट है वो इस तरह से चलते रहेगा। इसके अलावा क्या है कि आप यहाँ पे अपना फोटो, चाहे जो मर्जी अपना फोटो है, दोनों जो पैनल है वहां पे अलग अलग फोटो भी लगा सकते हो। तो इस तरह के बहुत सारे फीचर्स को इस एलईडी बैकपैक में दिया गया है और इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में सारा सब कुछ बताने वाला हूं, प्राइस, अवेलेबिलिटी, मैं सबको सब कुछ बताने वाला हूं। वैसे इस तरह के यूनिक गैजेट के ऊपर मैं वीडियो अपलोड करते रहता हूं। जैसे कुछ दिनों पहले मैंने इस Iron Man Helmet के ऊपर में वीडियो बनाया था, ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ और ये प्रोडक्ट भी बहुत ज़्यादा यूनिक ही था। और सिर्फ यूट्यूब नहीं, ये जो वीडियो है उसका मैंने रील भी बनाया था जो कि इंस्टाग्राम में भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ। तो वीडियो का लिंक और इंस्टाग्राम हैंडल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट मिल जाएगा। और वैसे भी जो मोटो व्लॉगिंग गियर्स होते हैं, मोटो व्लॉगिंग एसेसरीज होते हैं, बहुत सारे riding gears होते हैं, बहुत सारे riding accessories होते हैं। कुछ गैजेट्स ऐसे होते हैं जो कि हमारे riding को सेफ बनाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो कि हमारे Bike या Scooter को सेफ बनाते हैं। इन सब के ऊपर में चैनल पर डिटेल वीडियो है, सारे ही प्रोडक्ट का बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो एज पर रिक्वायरमेंट आप जाके वहां पे उसे भी चेक कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको इसके बारे में बताता हूं, वीडियो को पूरा देखें। और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। तो बिना टाइम का बाद फटाफट से मैं कैसे करता हूँ इसे ओपन कर लेता हूँ। बॉक्स खोलते ही ये कपड़े का पाउच निकलता है जिसके अंदर में बैग है। अब पाउच खोलते ही ये जो प्लास्टिक का रैपर, इसमें हमारा बैग है। तो फ्रेंड्स फाइनली आप यहाँ पे देख लो, ये हमारा बैकपैक। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा ही प्रीमियम ये दिखाई दे रहा है। वैसे मैं इसे हटा लेता हूँ ताकि सब कुछ क्लियर हो, ठीक है। तो यही हमारा जो एलईडी स्क्रीन है ये होने वाला है। खैर अभी मैं इसे ऑन तो करूँगा, लेकिन मैं भी बताना चाहूँगा आपको कि यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक मटेरियल को दिया गया है जो कि काफ़ी रफ एंड टफ दिखाई दे रहा है। लुक भी इससे बहुत ही बेहतर आता है। तो चलिए अब मैं क्या करता हूँ कि जो बैग है हमारा, ठीक है, इसे मैं ओपन कर लेता हूँ और फिर अंदर में किस तरह की चीज़ें तो दिया गया है और कहाँ पर हम लोग का ये ऑन होता है किस तरह से, ये भी मैं आपको शो करने वाला हूँ।
देखो ये हमारा ओपन हो गया। आपको दिखाई दे रहा है कि स्टोरेज जो स्पेस है वो बहुत ज़्यादा है, तो ऐसा नहीं कि शो के लिए है, यहाँ पे काफ़ी सारे सामान जो है वो आप कैरी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो कि अगर छोटा मोटा आपका पैड वगैरह आईपैड वगैरह है वो भी आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। चेन जैसा कि मैंने आपको बताया क्वालिटी बहुत ही बेहतर है, ठीक है। ये हमारा पे, ये किस लिए मैं आपको वो बताने वाला हूँ। उससे पहले आपको यहाँ पे एक यूएसबी जो हमारा केबल है ये दिखाई दे रहा है। अब देखो इस बैग का जो स्क्रीन है उसे ऑन करने के लिए रिक्वायरमेंट है कि भाई ये जो यूएसबी केबल है, इसके जो बैग का है, इसको हम लोग एक पावर बैंक के साथ कनेक्ट करें। हालांकि ये पावर बैंक बैग के साथ नहीं आता, तो इसे आपको अलग से मंगाना होगा। आज के टाइम पे बहुत से लोगों के पास होता भी है। तो ये जो पावर बैंक मैं यूज़ कर रहा हूँ इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो चाहो तो आप इसे भी मंगा सकते हो, काफ़ी ज़्यादा बेहतर ये भी है, ठीक है। सिंपली कुछ भी नहीं करना है, इसे मैं यहाँ पर लूँगा और जस्ट यहाँ पर इसे कनेक्ट कर दूंगा और उसके बाद मैं इसे क्या कर दूंगा, यहाँ पर इसके अंदर में ऐसे हम लोग इस पॉच में रख सकते हैं, ठीक है। अब मैं इसे नीचे गिराता हूँ, आप देखो क्या होने वाला है। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जैसे ही मैंने यहाँ पे कनेक्ट किया तो ये हालांकि मैंने खुद से सेट किया, इस तरह से आप भी सेट कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको भी स्क्रीन में शो करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको लिखा दिखाई दे रहा है यूट्यूब, और उसके बाद आप पढ़ लो कि जो हमारे चैनल का नाम है MECHANICAL TECH HINDI, ये मैंने कस्टमाइज़ किया। इस तरह से आप कोई भी नाम, कुछ भी टेक्स्ट वगैरह जो कस्टमाइज़ कर सकते हो। वैसे वीडियो अभी तक अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे। अब देखो मैं फिर से एक बार आपको शो करता हूँ, सिर्फ कनेक्ट करना होता है। देखो मैं यहाँ पे इसे कनेक्ट कर दूंगा और देखो कनेक्ट करते ही क्या हो जाता है, ये ऑन हो जाता है और उसके बाद जो डिस्प्ले इसका जो भी आपने चीज़ सेट कर रखा है वो यहाँ पे शो होने लगेगा। फ्रेंड्स आप देखो इस बैग का जो एलईडी स्क्रीन है इसे यूज़ करने के लिए और इसे ऑपरेट करने के लिए हमें जो लॉय आईज ऐप है इसे डाउनलोड करना होगा। यहाँ पे आपको क्यूआर कोड दिखाई दे रहा है, इसे स्कैन करके आप कर सकते हो। सिंपली मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हुआ भी है, तो आपको ये गूगल प्ले स्टोर में मिल जाता है, तो वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद क्या होता है कि ब्लूटूथ के हेल्प से बहुत आसानी से ये यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे कनेक्ट का ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है, मैं इसमें क्लिक कर दूंगा, ठीक है, और उसके बाद मैं यहाँ पे आसानी से इसे कनेक्ट भी कर लूँगा। अब देखो आप ये कनेक्ट हो चुका है। अब देखो यहाँ पे आने वाला बहुत ज़्यादा मज़ा, क्योंकि अब मैं इसका जो स्क्रीन है उसे चेंज करने वाला हूँ और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। तो देखो शुरुआत में बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दिख रहे हैं, तो मैं फटाफट से क्या करता हूँ, चेंज कर लेता हूँ। देखो सिर्फ क्लिक करते हुए एक क्लिक से ये चेंज हो जा रहा है। आप जितनी मर्जी बार उस ऐप के हेल्प से यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप का आप देखो बहुत ज़्यादा यहाँ पे वेराइटी दिया हुआ है, तो जो मर्जी आप रखना चाहते हो इसे यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे प्ले बैक का भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस प्ले बैक भी कर सकते हो आप। इसके अलावा तो नेक्स्ट का ऑप्शन है तो नेक्स्ट कर सकते हो। और आप बस देखते रहो स्क्रीन कितना ज़्यादा आपको खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और खास करके जब riding करोगे आप, रोड में अंधेरा होगा तो सारे लोगों का जो नज़र है वो आपके जो बैकपैक है इस पर ही आने वाला है। तो देखो प्ले बैक है, ये अपने आप प्ले बैक होते जा रहा है। और सिंपली इस तरह से देखो बहुत सारे ऑप्शन है, ये वाला तो मुझे बहुत पसंद आता है, थोड़ा म्यूजिक थीम वाला है। तो आप देखो इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, आप जितनी मर्जी उसे चेंज भी कर सकते हो।
यहाँ पे देखो मटेरियल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो मटेरियल की लाइब्रेरी, ठीक है, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा जैसे ही, तो यहाँ पे देखो लाइब्रेरी से खुल के आगे आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से भी बहुत सारे जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं ये आप यहाँ से चुन सकते हो, और बहुत सारा जो कि आपकी लाइब्रेरी में नहीं है तो वो यहाँ से आप ले सकते हो। देखो ये कितना ज़्यादा ये अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है, और इस तरह से आप रोड में चलाओगे तो बहुत ज़्यादा मजा आने वाला, और काफ़ी सारे यहाँ पे आपको ग्राफिक्स अलग अलग जो डिज़ाइन है वो देखने को मिल रहे हैं। तो देखो आप बस लाइब्रेरी बहुत बड़ी है, जितनी मर्जी आप लाइब्रेरी में रख सकते हो, जितनी हटाना वो हटा भी सकते हो। अब यहाँ पे आप देख लो DIY, ये भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने पहले से कुछ सेट करके रखा हुआ है, ठीक है, मेरे कुछ इमेजेस आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। तो ये भी कस्टमाइज़ कर सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग, यहाँ पे चाहे तो दो इमेज रख सकते हो या फिर टेक्स्ट, जो भी टेक्स्ट आपको मर्जी वो रख सकते हो। मैं आपको एग्जाम्पल के लिए कैसे सेट करना वो बताता हूँ। तो देखो आप यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, जिस मर्जी को आप चाहे पहले बना चुके हो तो उसे डिलीट भी कर सकते हो, ये मैंने डिलीट कर दिया है। तो देखो यहाँ पर ऑप्शन मैंने क्लिक किया तो DIY text है और पिक्चर एनिमेशन। पहले पिक्चर मैं आपको बाद में शो करूँगा, पहले मैं टेक्स्ट शो कर देता हूँ। तो यहाँ पे अपनी मर्जी से मैं जो चीज़ भी चाहूँ तो यहाँ पे लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये शो हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ राइड फ्री, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ राइड सेफ, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद देखो कलरफुल वर्ड्स का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर, और यहाँ पे स्टैंडर्ड वर्ड्स का, तो ये भी आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जिसे भी रखना चाहते हो, देखो यहाँ पे चेंज हो रहा है, इसमें सेट कर सकते हो, जो भी आपको ठीक लगता है उसे सेट कर सकते हो, कंफर्म कर सकते हो। उसके बाद क्या होगा, ये डेटा का प्रोसेसिंग होगा और उसके बाद यहाँ पे ये शो भी होने लगेगा। तो फिलहाल देखो आप ये लोडिंग हो रहा है। इस तरह से आपको जो मर्जी जिस तरह का टेक्स्ट लिखना है वो यहाँ पे आप लिख सकते हो। अब यहाँ पे देखो राइड फ्री राइड सेफ जो मैंने लिखा था वो यहाँ पे आपको शो हो रहा है। तो इस तरह से आप भी कर सकते हो। अच्छा, हम लोग बात करें अगर पिक्चर एनिमेशन की, तो सिंपली करना क्या है कि लेफ्ट साइड में और राइट साइड में कौन सा पिक्चर रखना चाहिए, तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं रैंडमली कोई भी कर लेता हूँ फिलहाल फटाफट से, टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, ठीक है। एक हो गया पिक्चर सेलेक्ट, दूसरा मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, ठीक है, मैं ये वाला कर लेता हूँ। चलो यहाँ पे मैं डन कर लेता हूँ, दो सेलेक्ट हो गया। फिर सिंपली कन्फर्म करना है, ये लोडिंग हो गया और अब देखो इस तरह से पिक्चर जो है वो शो होता है। तो इस तरह से बहुत ही कमाल का फीचर यहाँ पे दिया गया है। तो इस तरह से आप कस्टमाइज DIY करके भी टेक्स्ट और जो हमारा जो भी आपका पिक्चर वगैरह है उसे भी सेट कर सकते हो। वैसे अगर मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, इसके लिए मैं क्या करता हूँ, चलो ये वाला सेट कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे, ताकि सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे लाइट का भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो स्क्रीन का ब्राइटनेस है देखो मैं इसे कम कर दूंगा तो देखो ये ब्राइटनेस कम हो गया। तो 15 तक का ऑप्शन दिया हो, तो इस तरह से आप यहाँ पे इसे चेंज कर सकते हो और अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको सही लगता है उतना ब्राइटनेस इसका रख सकते हो। चलिए अब मैं चेक कर लेता हूँ कि एक हेलमेट, एक फुल साइज़ का जो हेलमेट है वो इस बैकपैक के अंदर में फिट होगा कि नहीं होगा। तो मैंने पीछे से ऑन रखा है। अब देखो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसे कोशिश करता हूँ कि ये आसानी से बंद होगा कि नहीं होगा। तो लेट्स सी, ये बंद तो हो रहा है और बहुत कंफर्टेबली आराम से ये बंद हो जा रहा है। तो ये देखो, ये बात तो मानना पड़ेगा भाई कि इस जो हमारा बैकपैक है इसके अंदर में एक कंप्लीट फुल साइज़ का जो हमारा फुल वाला हेलमेट है ये बहुत आसानी से फिट भी हो गया है।
तो फ्रेंड्स ये एलईडी बैकपैक आपको कैसा लगा ये आप इस वीडियो में कमेंट करके जरूर से बताएं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं इसके प्राइस और अवेलेबिलिटी की। तो देखो मेरे अकॉर्डिंग मैं खुद को बताना चाहूँगा कि इसका प्राइस ज़्यादा है, एक्चुअली ज़्यादा नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इसका प्राइस है। क्योंकि अगर इसके एलईडी पैनल को जो हार्ड शेल है इसे देखा जाए तो फिर भी मेरे अकॉर्डिंग इसका जो प्राइस है वो होना चाहिए करीब करीब पाँच हज़ार रुपये मैक्स टू मैक्स। अगर छः हज़ार रुपये इसका प्राइस होता तो शायद मैं भी इसे खरीदने की सोचता, लेकिन दिक्कत क्या है कि इसका प्राइस जो है वो ऑफलाइन और ऑनलाइन मार्केट में अलग अलग है और बहुत ज़्यादा ही है। सबसे पहले अगर ऑफलाइन मार्केट की बात की जाए तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आसपास के आपका जो हमारा मोटो व्लॉगिंग का या फिर जो riding gear का शॉप होता है वहाँ पर आप ट्राई करोगे पता करना, तो वहाँ पे ये आपको दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस में मिल जाएगा। क्या है कि चाइनीज़ माल है, एमआरपी वगैरह तो बॉक्स में कुछ लिखा हुआ है नहीं, तो लोग अपनी मर्जी से किसी भी प्राइस में बेच रहे हैं, तो दस से पंद्रह हज़ार तक ऑफलाइन में भी मिल जाता है, बार्गेनिंग आप वहाँ पर करा सकते हो। अगर ऑनलाइन की बात की जाए तो ये अमेजॉन और फ्लिपकार्ट में अवेलेबल नहीं है। इसके लिए फिर आपको जो ऑटो पावर्स डॉट कॉम है वहाँ पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे आपको टेन परसेंट अगर प्रीपेड ऑर्डर करते हो तो डिस्काउंट मिल जाता है, यानी कि चौदह हज़ार चार सौ रुपये। वैसे इसका जो प्राइस है वेबसाइट में वो है सोलह हज़ार रुपये। तो मेरे अकॉर्डिंग तो इसका प्राइस ज़्यादा है, हालांकि यूनिक गैजेट है और अगर आपको पैसे का प्रॉब्लम नहीं है, इस तरह का गैजेट आप खोज रहे हो तो तब जाके आप इसे चूज कर सकते हो, इसे खरीद सकते हो। वैसे मेरा मकसद था कि इस तरह का मार्केट में प्रोडक्ट मिलता है इसकी जानकारी आपके साथ शेयर करना। उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.